Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi creative channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, वो भी है ब्यूटीनियस से लेके, यानी जैसे हमारे हाथ पैर बहुत ज़्यादा ब्लैक ब्लैक हो जाते हैं, काले हो जाते हैं, उम्र से ज़्यादा ही आपके इस तरह से हाथ दिखने लग जाते हैं। तो ये प्रॉब्लम कैसे होती है, जैसे हम सर्दियों के मौसम में ज़रूर हो जाती है, जैसे हम ठंडे पानी में हाथ देते हैं, ठंडे ठंडे पानी में कपड़े धोते हैं, बर्तन धोते हैं, तो इस तरह का काम हम महिलाओं को करना ही पड़ता है, चाहे कितना ही बच्चे बच नहीं सकते इस काम से। हमारा काम कभी नहीं रुक सकता, क्योंकि चाहे सर्दी हो या गर्मी हो, हमें पानी में या काम करना ही पड़ेगा ही पड़ेगा। तो कुछ इस तरह की हालत हमारी हो जाती है हाथों की। तो मेरे हाथों की हालत इस तरह की हो गई है क्योंकि मेरी स्किन है ड्राई, ड्राई स्किन में ही कुछ ज़्यादा इस तरह की प्रॉब्लम आती है और रिंकल जैसे पड़ने लग जाते हैं और उम्र से ज़्यादा ही वो बुढ़े बुढ़े हाथ से नज़र आने लगते हैं। तो आपको क्या लेना है, एक टमाटर लेना है और एक शैम्पू लेना है। शैम्पू आप कौन सा भी यूज ले सकते हो, एक्स वाई जेड कोई सा भी ले लीजिएगा, लेकिन शैम्पू ज़रूर लीजिएगा। और इसमें लेना है आपको बाउल, बाउल लेना है और इस शैम्पू को कट करके इसमें डाल देना है। तो शैम्पू क्या काम करेगा, जैसे हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ब्लैक पड़ चुकी है, ब्लैक हो जाती है ना, तो एक डार्क ब्लैक सी हो जाती है और रिंकल से पड़ जाते हैं। तो वो क्या होता है कि हमारी स्किन को ठीक करता है, नरम करता है, कोमल करता है और स्किन की जो ब्लैकनेस है उसको कम करता है। जैसे हमारे हम शैम्पू को बालों में यूज लेते हैं तो बालों को चमक बढ़ाने के लिए हम इसको यूज लेते हैं, हमारे बाल अच्छे से साफ हो जाए और हमारे बा, बालों की ग्रोथ अच्छी हो, साफ हो। तो इसीलिए हम भी हमारे हाथों में इसी तरह यूज कर रहे हैं, जैसे हमारे हाथों की स्किन है कोमल हो, ब्राइटनेस हो, अच्छी हो, ब्लैकनेस को निकाल दे, यानी ब्लैक ब्लैक हो जाती है ना हमारी स्किन, जैसे ब्लैक नहीं होते हमारे हाथ, उससे भी ज़्यादा ब्लैक हो जाते हैं। वो इसलिए होते हैं क्योंकि ड्राई स्किन होती है, ड्राई स्किन पे जैसे हम मॉइस्चर नहीं लगाते तो और भी ज़्यादा ब्लैक हो जाते हैं और हमारे हाथों की हालत बहुत ही गंदी हो जाती है। तो इस तरह की प्रॉब्लम आपको हो रही है तो आप जो मैं रेमेडी शेयर करने वाली हूँ उसको पूरा वीडियो देखिएगा और मैं बारीकी से समझाने वाली हूँ, और आप स्किप करके देखोगे ना फिर आपको इतना समझ में नहीं आएगा। तो पूरा वीडियो देखिएगा गाइस, जब भी आपको समझ में आएगा तो इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट लेना है, कैसे लगाना है, कैसे यूज करना है, कितने दिन लगाना है, तो सब मैं इसमें बीच में बताने वाली हूँ बारीकी से। तो सेकेंड इंग्रेडिएंट आपको लेना है मलाई। तो मलाई आप सभी को पता है कि मॉइस्चर का काम करता है, हमारी स्किन को बहुत ही अच्छा सा मॉइस्चर करके रखता है ये। चाहे आप कितनी महंगी महंगी क्रीम ला के भी लगाओगे ना मॉइस्चर वाली, वो वो इतना अच्छा सा मॉइस्चर नहीं देगा जितना अच्छा ये हमारी स्किन में जैसे मलाई होती है ना वो देती है। वो हमारे घर में ही होती है ये चीज़। और थर्ड इंग्रेडिएंट आपको डालना है इसमें मीठा सोडा। मीठा सोडा कौन सा डालना है, खाने वाला मीठा सोडा। खाने वाला मीठा सोडा जैसे हमारी स्किन को बहुत ही अच्छे से ब्राइटनेस देने वाला है। स्किन का जिद्दी से जिद्दी ब्लैक ब्लैक आपके हाथ हो गए होंगे ना, उसको ये बिल्कुल ठीक कर देने वाला है। आपके हाथों में ब्लैकनेस है ना उसको बिल्कुल रिमूव कर देने वाला है। और मीठा सोडा इसी काम में नहीं आता, हमारे कई चीज़ों में काम आता है, साफ सफाई में, बैड स्मेल को रिमूव करने में कई तरह के काम आता है।
और फोर्थ इंग्रेडिएंट आपको लेना है टमाटो। तो टमाटो आप सभी को पता है कि हमारी स्किन के लिए, चाहे आप इसको मुंह पे लगाओ कहाँ पे भी लगाओ, तो कई तरीके से हम यूज लेते हैं। ब्यूटी नीड्स का एक मेन इंग्रेडिएंट ये माना गया है। तो टमाटर लेना है और इस तरह इस तरह से आपको इस पर कर लेना है और इसका पूरा रस निचोड़ देना है इसमें। तो इसका रस है ना वो ही मेन काम करने वाला है हमारी स्किन को ब्राइटनेस देने में और कसाव देने में। हमारी स्किन है ना इस तरह से ढीली ढीली हो जाती है और रिंकल्स जैसे हमारे हाथों में पड़ जाते हैं, तो उसको ये ठीक करने वाला है। तो ये सभी चीज़ें हमने डाल दी है। और अब लास्ट चीज़ मैं इसमें जो डालने वाली हूँ वो है हल्दी। तो हल्दी आपको कौन सी लेनी है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। जैसे कई कौन कौन सी हल्दी बताते हैं, मैं सादा सिंपल वाली इस तरह की गांठ वाली हल्दी बता रही हूँ। तो गांठ वाली हल्दी है ना जो सिंपली सभी को मिल जाती है, इसको कूट के इसका पाउडर बना लीजिए और उसी को यूज लीजिएगा।
और इस तरह की।
आप मार्केट वाली हल्दी को मत यूज लीजिएगा, मार्केट वाली हल्दी में मिलावट आती है और वो हम खाने में यूज लेते हैं ना, उसको आपको नहीं लेनी है। वो है ना आपकी स्किन को ब्राइटनेस लाने की जगह आपकी स्किन हो जाएगी ब्लैक। जैसे आप धूप में बैठोगे ना तो आपकी स्किन ब्लैक ब्लैक हो जाने वाली है उस हल्दी को यूज ले लोगे तो। तो आपको गांठ वाली हल्दी लेनी है और उसको पीस लेना है और फिर बाद में यूज लेना है। अब ये सभी इंग्रेडिएंट आपको अच्छे से मिला देना है और फिर बाद में आपके हाथों में कुछ भी पहन रखा, रिंग या बैंगल्स जो भी पहन रखे सब निकाल देना है और फिर अपने हाथों पे अप्लाई इसको कर लेना है। तो मैं दोनों हाथों पे, पैरों पे, सब दोनों पे करने वाली हूँ, हाथों पे और पैरों पे भी करने वाली हूँ, क्योंकि ये हाथ पैरों के लिए ही मेन है। आपको इसको मुंह पे नहीं लगाना है, ये मुंह के लिए नहीं बनाया है, क्योंकि मुंह, मुंह के इसलिए नहीं लगाना है, इसमें शैम्पू हमने मिलाया है तो शैम्पू है, इसलिए आपको इसको मुंह पे नहीं लगाना है, ये हाथ पैरों पे ही इसको आपको लगाना है। तो देखिए गाइस, मैंने हाथों पे भी लगा लिया है और पैरों पे भी लगा लेना है और इसको सूखने देना है। सूखने कितनी देर तक देना है, जैसे आपके हाफ हाफ सूख जाए, बिल्कुल ऐसे नहीं है कि आपको बिल्कुल ही सुखा देना, ऐसे नहीं करना है। हाफ हाफ ये सूख जाए, कुछ गीला रहे कुछ सूख जाए, इस तरह का होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं सूखना चाहिए। तो देखिए गाइस, मैंने पैरों पे भी लगा लिया और हाथों पे भी लगा लिया है और अब इसको मैं सूखने दूंगी। अब इसके बाद में आपको क्या प्रोसेस करना है वो आपको आगे मैं बताती हूँ, स्किप करके मत देखिएगा। स्किप करके देखोगे ना तो कोई सा भी स्टेप आप ये मिस कर दोगे तो फिर वो रिजल्ट आपको नहीं मिलने वाला है। तो देख सकते हो गाइस, ये हमारे इस तरीके से सूख चुके हैं। अब इसको आपको हाथों से रफ नहीं करना है, इसको अलग तरीके से हमें रफ करना है, उससे ज़्यादा हमें अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। तो हाथों से इस तरह से आपको रफ नहीं करना, आप सोच रहे हो कि हाथों से इस तरह से रफ कर लेना है तो इस तरह से नहीं करना। आपको क्या करना है, सिंपली वही टमाटर ले लेना है जो आपने यूज लिया था, उसमें से रस निकाला था, उसी टमाटर को यूज ले लीजिएगा और उसी से आपको रफ करना है, मसाज करनी है अपने हाथों की, इस तरह से मसाज करनी है। और इस तरह से मसाज करोगे ना सभी इंग्रेडिएंट वो वर्क करेंगे आपके हाथों पे, अंदर तक वो स्किन में जाएंगे। सभी इंग्रेडिएंट हमने डाले हैं, मलाई हो गया, जो भी हमने चीज़ इसमें डाली हमारी स्किन में अच्छे से वो वर्क करेगी। तो टमाटर भी बहुत ही अच्छा सा वर्क करने वाला है, क्योंकि इसका रस है जो हमारी स्किन को ग्लोइंग, टाइटनिंग, ब्राइटनिंग और रिंकल्स मिटाने का बहुत ही अच्छा सा हेल्प करता है। तो इस तरह से आपको हाथों पे अच्छे से मसाज कर लेना। और देख सकते हो मेरे हाथ में कितना अंतर नजर आ रहा है, पहली बार में कितना अंतर नजर आ रहा है।
तो ये हाथों पे और पैरों पे दोनों पे इस तरह से आपको इससे मसाज कर लेनी है टमाटर से। तो ये आपको करना कितने दिन है, इसको आपको करना है एक दिन छोड़ के एक दिन। ऐसे नहीं है कि रोज़ ही आप करो, एक दिन छोड़ के एक दिन आप करोगे ना तो उससे बहुत ही अच्छा सा रिजल्ट आपको मिलने वाला है। तो देख सकते हो गाइस, इसमें देखिए कितना अच्छा नज़र आ रहा है आपको, कितना अंतर नज़र आ रहा है। पहले स्किन हमारी कैसी थी और अब किस तरह की हो गई एक बार ही करने से। आप सोच रहे होंगे कि एक बार में ही हमारे हाथ इतने ब्लैक रहे और बिल्कुल ही वाइट हो जाए, ऐसा तो कोई मैजिक होता नहीं है। चाहे आप मार्केट से कितने भी महंगी ला, क्रीम ला के लगाओगे ना तो उससे भी वो रिजल्ट नहीं मिलने वाला है। तो ये तो आप मत सोचिएगा बिल्कुल ही मैजिक हो जाने वाला है। तो इस तरह के हाथ आपके हो जाएंगे जितने भी ब्लैक होंगे ना, जैसे तो मेरे हाथों में कितना ब्लैकनेस था वो कितना अंतर नज़र आ रहा है। तो मैं एक दिन छोड़ के एक दिन करूँगी, एक महीने बाद में मेरे हाथ देखिएगा कितने सुंदर हो जाने वाले हैं। तो आपके भी इस तरह से रिंकल्स पड़ चुके हैं तो आप इस तरह से पूरा रेमेडी बना के इस तरह से प्रोसेस करिएगा और फिर बाद में इस पर मॉइस्चराइज अप्लाई कर लीजिएगा। जो भी आप मॉइस्चर अप्लाई करते हो वो अप्लाई कर लीजिएगा, या इसकी जगह आप बटर यूज करते हो ना, बटर बहुत ही अच्छा होता है। सबसे अच्छा मॉइस्चर वही होता है जो घर का बना हुआ बटर होता है, वो ले लीजिएगा। यदि आपको स्मेल आ रही है तो थोड़ी सी बॉडी लोशन इसमें मिला लीजिएगा, तो दोनों मिला के अपने हाथों पे लगाओगे ना। यदि आपकी ड्राई स्किन है तो यूज़ करिएगा बटर, यदि आपकी ड्राई स्किन नहीं है तो मॉइस्चर ही आपके लिए काफ़ी सफिशियंट है। तो ये सभी चीज़ें आपको लगा के और हाथों पे अच्छे से मसाज कर लेनी है। हाथों में अच्छे से मॉइस्चर है ना रम जाना चाहिए आपकी स्किन में। तो जैसे तो गाइस मेरी स्किन पहले किस तरह से आ, बेजान सी रूखी सी नज़र आ रही थी और अब स्किन में कितना अच्छा से ग्लोइंग शाइनिंग आने लगी है। तो उससे मतलब नहीं होता कि हमारी स्किन गोरी हो और उससे कोई मतलब नहीं होता। आपके हाथ है ना, चाहे आपकी स्किन काली हो या गोरी हो, आपकी स्किन है ना ग्लोइंग करती रहे, शाइनिंग करती रहे और स्किन बहुत ही चमकदार और कोमल हो ना, वही स्किन अच्छी लगती है। तो आप इस तरह से करते रहोगे ना तो आपकी स्किन में बहुत ही अच्छा शाइनिंग रहेगी, बहुत ही अच्छे से कोमल से सुंदर सुंदर आपके हाथ दिखेंगे। सुंदर सुंदर हाथ दिखते हैं ना जब भी उसमें रिंग बैंगल्स पहनने का मन करता है वही हाथों में अच्छा लगता है और वही हाथ में हमारे हाथ अच्छे नहीं लगे, चाहे कितनी महंगी आप रिंग पहनो वो भी आपके हाथों में अच्छी नहीं लगने वाली है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया हो ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने में कंजूसी मत करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं रेमेडी इस तरह की ब्यूटीनेस वाले भी वीडियो डालती रहती हूँ, नुस्खे वाले भी डालती रहती हूँ और किचन टिप्स एंड ट्रिक्स वाले भी वीडियो मैं डालती रहती हूँ। और हाँ, ये आप कौन से देश, कौन से शहर और कौन सी सिटी, कौन से गांव से देख रहे हो ये भी कमेंट करके बता दीजिएगा। मैं मोटिवेट होकर और भी अच्छी अच्छी वीडियो आपके साथ शेयर करूँगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye and take care.